Friends, welcome back to IITC channel. जैसा कि आप लोगों ने मेरे पहले वीडियो देखे होंगे जो कैंसर से रिलेटेड प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देता है, और I hope वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। पिछले वाले प्रेजेंटेशंस में एंड प्रोग्राम्स में हमने बताया हुआ है कि कैंसर क्या होता है, कैंसर क्यों होता है, कौन-कौन से प्रोडक्ट हमारे घर में जाने अनजाने में आ गया है जिससे से कैंसर होने की पॉसिबिलिटी बढ़ी है, और उस प्रोडक्ट को हम कैसे यूज़ न करें या कम से कम यूज़ करें या अवॉइड करें, या हमें देखें कि उसका एक्सपोजर हमको कम से कम कैसे हो ताकि हम कैंसर जैसे भयंकर बीमारी से बच सकते हैं। ठीक है, इस प्रेजेंटेशन में हम लोग और ख़ास करके मैंने यह सोचा कि आपको यह बात बताना ज़रूरी है, because I care for you, कि ब्यूटी प्रोडक्ट जो हम यूज़ करते हैं उस ब्यूटी प्रोडक्ट से कैंसर का क्या रिलेशनशिप है। मैं यह डिक्लेयर करना चाहता हूं कि I am not against with any product, any manufacturer. I am against the chemical used to manufacture those product, and this is my duty to educate you, to inform you, so that we can make, uh, our nation, our country, our society free from cancer. ठीक है दोस्त, तो let us go and be very specific. हम लोग बहुत स्पेसिफिक पॉइंट पे बात करेंगे ताकि अपने कम समय में ज़्यादा जानकारी मिले अपने को। आप देखें यहाँ पर hair dye के बारे में बात करेंगे, which has, uh, potential to cause cancer. Hair straightening products which is high potential to cause cancer in someone. Then beauty and facial product के बारे में बात करेंगे। Then हम बात करेंगे bath and body care products which are in our bathroom, in our home, which is known endocrine disruptors. और definitely last but not least हम बात करेंगे यूवी नेल लैम्प्स। आजकल बहुत ही फैशन है, मैं फैशन के अगेंस्ट में नहीं हूँ। मेरा यह मानना है कि हम लोग कोई भी चीज़ यूज़ करें, किसी भी चीज़ से एडप्टेड हो जाएं तो उसको ध्यान से, केयरफुल, रिस्पॉन्सिबल ढंग से यूज़ करें, न कि मिसयूज़ करें।
तो दोस्त, इस प्रेजेंटेशन में हम ब्यूटी प्रोडक्ट और कैंसर का का, का क्या रिलेशन है उसके बारे में बात करेंगे और यह जानेंगे क्या हम आप सभी हाई रिस्क पर हैं क्या। यदि हाई रिस्क पर हैं तो हमें क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए, हमें क्या अपनी आदतें बदलना चाहिए, हमको प्रोडक्ट कैसे सेलेक्ट करना चाहिए, प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना चाहिए एंड साथ साथ में हम अपने आप को, अपने प्रियजनों को और अपने लोगों को इसके बारे में कैसे हम अवेयर करें। तो दोस्तों, समय के साथ साथ में हम लोगों का ब्यूटी सर्विसेज का स्टाइल बदला है, जिसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे। वह स्टाइल यूज़फुल भी है और हार्मफुल भी है। हम ऐसा नहीं बोलते हैं कि हम ब्यूटी प्रोडक्ट का यूज़ न करें, लेकिन हमको you have to use the product sensibly and responsibly so that beauty के साथ साथ में हमें health भी चाहिए। कहीं ऐसा नहीं हो कि जाने अनजाने में हम लोग ब्यूटी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं और वही हमारी आदतें, वही हमारा प्रोडक्ट हमारे लिए जानलेवा साबित हो जाए। यह कंप्लीट डिपेंड करता है कि कौन सा प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं, प्रोडक्ट को किस तरह से यूज़ कर रहे हैं, किस मैन्युफैक्चरर का प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, उस प्रोडक्ट में क्या-क्या केमिकल्स हैं। जैसा कि देखा गया most of the beauty products में E D C endocrine disrupting chemicals होता है और एंडोक्राइन डिसरप्टिंग केमिकल्स क्या होता है उसके बारे में मैंने एक दो से तीन मिनट का वीडियो बनाया हुआ है जिस जो आपके लिए यूज़फुल रहेगा। I would request आप सर्च करें IITC चैनल पर आपको मिलेगा। For time now we can tell you ये जो केमिकल है, ये chemical interfere with hormonal system, जो अपने बॉडी में जो कुदरत ने, जो भगवान ने हमें एक हार्मोनल सिस्टम दिया हुआ है, this EDC interrupts, interfere with hormonal system. That is as per the Lorenzo Cohen, who is a PhD, MD और Anderson professor, director of integrative medicine programs. उन्होंने बताया है कि यह ईडीसी हमारे हार्मोनल सिस्टम से इंटरफियर करता है, which is causing cancer. फिलहाल यदि आप देखेंगे या कोई रिसर्च पेपर देखेंगे तो वहाँ पर कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है ईडीसी और कैंसर के बीच में।
यह मानना है। लेकिन जो प्रोफेसर और कोहेन बताती हैं कि Cohen says that certain cancers are hormonally driven. कुछ कैंसर ऐसे हैं जो हार्मोनल डिस्टरबेंस के हिसाब से होता है and those type of cancers are breast cancer, prostate cancer, ovarian cancer, endometrial cancers. तो ये जो कैंसर्स हैं, this happens maybe few reasons of this cancers are because of hormonal disturbance or there is a interference of hormonal hormone, and this interfere happens due to EDC. That is why we are concerned about EDC. Most of beauty product जो बनाए जाते हैं एंड पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स हैं, उसमें कुछ न कुछ स्मॉल क्वांटिटी में कैंसर कोजिंग केमिकल्स हैं। I again want to emphasize you, आपको मैं वार्न करना चाहता हूं कि जो भी प्रोडक्ट आप ब्यूटी केयर या पर्सनल केयर के यूज़ कर रहे हैं, उस प्रोडक्ट में कुछ ऐसे नॉन केमिकल्स हैं which are responsible for cancer. So choice आपका है कि ऐसे प्रोडक्ट को यूज़ करना है या नहीं यूज़ करना है, या तो यूज़ करना है तो कैसे यूज़ करना है, how you can either avoid, either reduce और minimize the product use which are going to create or cause cancers to you or anybody in the society. यहाँ पर कहना है कि यदि आप लो डोज भी कोई केमिकल का लेते हैं और लो डोज प्रोडक्ट आप हर दिन यूज करते हैं, so this low dose of those chemical which can cause cancers are even hazardous, वो आपके लिए डेंजरस हो सकता है। This is not as per me, this is as per the Cohen who is the expert doctor in this area. इसका मतलब मैं कभी नहीं बोलना चाहता हूं कि आप अपने सभी ब्यूटी प्रोग्राम्स कैंसिल कर दें। I would always say that please be responsible, take your informed decision and take precautions while using these kind of products. मेरे हिसाब से आजकल ब्यूटी Awareness बढ़ा हुआ है। यदि आप लास्ट थर्टी इयर्स या फोर्टी इयर्स का बात करें तो बहुत सारे लोग जो ब्यूटी सर्विसेज आज हम ले रहे हैं उस समय नहीं लिया करते थे। So this is one of the reason why we hear lot of cancer related disease every now and then. तब हमको पता चलता है यार उनको कैंसर हो गया, फलाने को कैंसर हो गया, उनके दोस्त के दोस्त को कैंसर हो गया है। This small small changes in our lifestyle has created high risk of cancer in human life. लेकिन आप देखें hair dye का जो रिलेशनशिप है कैंसर से अभी बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन कुछ chemicals hair dye products close to five thousand, five thousand हैं जो उसमें से कुछ केमिकल कैंसर कॉजिंग है। That means more or less in the world around 5000 chemicals are there which are related to the dyes, hair dyes. Some are creating or some are responsible for causing cancer. Researcher ने बताया है कि studies possible cancer link and decades. Researcher इसके बारे में डिकेड से स्टडी कर रहे हैं and trying to find out which are the main component of chemical in the hair dyes can create cancer, कि कौन-कौन से केमिकल्स जो हेयर डाइज में यूज होते हैं उससे आपको या किसी को भी कैंसर हो सकता है। इसका रिसर्च अभी भी चालू है। In the mid to late seventies, late seventies में साइंटिस्ट ने देखा हुआ है hair dyes, uh, can create cancer in the animals. Late, अब इसका मतलब क्या हुआ कि जब रिसर्च हुआ, साइंटिस्ट ने पता लगाया कि कुछ केमिकल जो हेयर डाइज हैं उस डाइज को हम लोगों ने एनिमल पे यूज किया और एनिमल को कैंसर हुआ है। That means it is directly और indirectly telling you and me that can create cancer. So guys, I mean to say that we have to be careful before using this kind of chemical. जैसा कि लोगों में Awareness बढ़ा हुआ है तो जो डाइज के मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्होंने बहुत सारे केमिकल रिमूव कर दिए हैं which are non carcinogen. लेकिन अभी भी साइंटिस्ट बोल रहे हैं, उनका मानना है कि जो रिमेनिंग केमिकल्स हैं जो डाइज में यूज हो रहा है, whether those chemicals are responsible for cancer, yes or no, they are still not confident. National Cancer Institute USA का कहना है कि कैंसर और हेयर डाइज का यूज एक कॉन्फ्लिक्टिंग है। That means hair dyes can और मे क्रिएट कैंसर और कैन और may not create cancer, right. अभी होता है क्या कि जब भी आपको पता लगाना है तो जो भी आपका फेवरेट हेयर डाइज है, national toxicology programme thirteenth report में दिया गया है, उसमें आप पढ़ना सीखें। दोस्तों एक बात मैं बताना चाहता हूं कि स्टिल इन इंडिया हम लोग इंडियन ऐसे लोग हैं जिनको किसी भी प्रोडक्ट में क्या-क्या केमिकल यूज हुआ है, किस तरह से बनाया गया है, हम नहीं पढ़ते हैं। मैंने देखा हुआ है, since I was in many countries, I have worked more than 15 years in abroad and I know how people behaves. कुछ कंट्री में लोग प्रोडक्ट को लेते हैं, प्रोडक्ट के आगे पीछे देखते हैं कि प्रोडक्ट में कौन-कौन से टाइप के केमिकल यूज हुए हैं। I mean to say that हम इंडियन अपने ज़िंदगी को एज ए ग्रांटेड ले लिए हैं कि हम जिंदा ही रहेंगे। So that means becoming more confident or over confident is also dangerous. I don't want to change your habit, but I have a request. Please keep habit, keep a new habit, inculcate new habit of reading contents of product. उससे क्या होगा, कम से कम आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से केमिकल हैं जो आपको हार्म कर सकता है। ठीक है। इस hair straightening प्रोडक्ट्स, अगेन मैं बोलूँगा कि यह hair straightening प्रोडक्ट आजकल बहुत फैमिली बहुत फेमस हुआ है। पहले 10 साल पहले, 20 साल पहले, 30 साल पहले जो लोगों में Awareness थी, कभी वो hair straightening के बारे में इतना, अ, बहुत फोकस्ड नहीं थे। लेकिन आजकल चूँकि I mean I can tell you I am directly और indirectly into the salon business, मैं यह देखता हूँ कि बहुत सारे यंग, अ, बच्चे, फैमिलीज hair straightening के लिए आते हैं सैलून में। Again, I'm telling you that I don't have any intention to, uh, harm any salon, any business, even, even my salon, but it is my duty to tell you how and what can create a issue for you for cancer. Again, ये वीडियो खाली Awareness के लिए है। तो some hair straightening products and smoothening products are having cancer causing product like formaldehyde. Formaldehyde के बारे में हमने पहले वीडियो में बताया था। I would request you to please go through that video, which is a very very informative video, and in that video बहुत सारी चीज़ें आपको जानने के लिए मिलेगा जो आप डे टू डे काम और यूज कर रहे हैं, जिससे जाने अनजाने में आपको कैंसर होने का पॉसिबिलिटी बढ़ सकता है। If you work in the beauty salon, आप ध्यान रहें, यदि आप ब्यूटी सैलून में as a, as a stylist काम कर रहे हैं, एज ए ब्यूटिशियन काम कर रहे हैं, एज ए डिजाइनर काम कर रहे हैं, तो आपको रिस्क है। आपको ये ध्यान देना है कि जब भी आप इससे रिलेटेड प्रोडक्ट यूज करें जिसमें फॉर्माल्डिहाइड होने का पॉसिबिलिटी है, तो आपको वर्क प्लेस safety फॉलो करना है। आपको ध्यान देना है कि आप किस तरह से इसके एक्सपोजर से बचें। Risk is very high when product is being applied. तो कहने का मतलब यदि आप सैलून टेक्नीशियन है, ब्यूटिशियन है, यूनिसेक्स I mean, uh, uh, therapist हैं, तो आपको ध्यान देना है जब उस प्रोडक्ट को आप किसी के बाल पर या तो यूज कर रहे हैं, तो जब एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि आपको उसका एक्सपोजर कम से कम हो, वर्क प्लेस safety फॉलो करें एंड कुछ ना कुछ रेस्पिरेटर यूज करें। Hair stylist are the greatest risk, ये आपको बात मानना पड़ेगा। मेरा सभी हेयर स्टाइलिस्ट से रिक्वेस्ट है, जब भी आप इस टाइप के प्रोडक्ट यूज करें आप ध्यान से रहें ताकि आप अपने आप को बचा सकें।
जब भी hair straightening प्रोडक्ट का यूज होता है, यदि आप कस्टमर हैं या तो आपके बालों में अप्लाई हो रहा है तो उस केस में आप ध्यान रखें कि आपको भी कम से कम फॉर्मेल्डिहाइड का एक्सपोजर हो। But since you are the user, you are at, at very low risk, I mean zone. इसका मतलब ये नहीं है कि आप I mean free from cancer है, no, you can still be prone for cancer. आपको ये ध्यान देना है कि जब भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करें तो avoid, minimise the exposure of formaldehyde. Best way क्या है? प्रिकॉशन लें। बेस्ट वे है कि hair straightening ना करें। Even if you want to go for hair straightening, you have to be careful. First thing, you have to use a right product. Second thing, you use good branded product. Third thing, go for a right, appropriate, best salon. दोस्त, आप अभी सस्ते के चक्कर में जाते हैं। I am not promoting any <laughs> beauty salon business to be honest. कभी-कभी क्या होता है कि लोग बोलते हैं सस्ता है, ये सस्ता हो सकता है, सस्ता है इसका मतलब ये नहीं है कि वो अच्छा होगा। तो समटाइम्स जो मतलब बेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो अपने सिस्टम को, अपने प्रोडक्ट को ऐसा बनाते हैं कि उनके प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ही ज़्यादा होता है। तो अच्छी कंपनीज का जो प्रोडक्ट यदि आप यूज़ करते हैं, so you can avoid, you can minimise the risk of cancer. I don't mean to say that कि यदि आप अच्छे कंपनी का प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो you can become free from cancer, no, absolutely no. But yes, यदि आपको hair straightening करना है तो भले आप साल में एक बार करवाएँ, लेकिन अच्छे सैलून में जाएँ, अच्छे प्रोडक्ट को यूज़ करें। कभी-कभी फेक प्रोडक्ट या डुप्लीकेट प्रोडक्ट भी मार्केट में आता है। I am not very sure, you need to confirm from your salon provider. यदि मैं बोलूँगा कि आपके बाथरूम में या आपके बॉडी केयर प्रोडक्ट में कुछ ऐसे केमिकल हैं जिससे आपको कैंसर हो सकता है, तो आप मेरी बात को मानेंगे या नहीं मानेंगे? मोस्ट ऑफ you प्रोबेबली आप मेरे बात से एग्री नहीं करेंगे, बट दोस्तों एक बात मैं बताना चाहता हूं कि यह जो स्लाइड है मैंने बहुत रिसर्च करने के बाद बताई बनाई हुई है, एंड मैंने कम से कम 4 से 5 दिन यूज़ किए हुए हैं। तो एट फाइव या फोर्टी, चालीस घंटे यूज़ करने के बाद में मैंने यह स्लाइड बनाया हुआ है। I can warn you, I can tell you, आपके बाथरूम में, आपके बॉडी केयर के प्रोडक्ट में क्या है। आपको पता है कि I mean, आपका प्रोडक्ट, आपका बाथरूम प्रोडक्ट, आपका बॉडी केयर प्रोडक्ट आपको नुकसान कर सकता है? नहीं। As per environmental working group USA, वो बोलते हैं कि वन, There are carcinogenic product in your bathroom और बाथ एंड ब्यूटी प्रोडक्ट। वो प्रोडक्ट क्या है? Found carcinogen one four dioxane in 28 percent twenty eight percent of personal care product. मतलब 28 प्रतिशत तक जो प्रोडक्ट हैं उसमें वन फोर डाइऑक्सेन है, which is a cancer causing product. So क्या पता है आपको कि जो भी बाथरूम में आप यूज़ कर रहे हैं, साबुन यूज़ कर रहे हैं, शैम्पू यूज़ कर रहे हैं, आप फेस वॉश यूज़ कर रहे हैं, उसमें वन फोर डाइऑक्सिन है। यदि आपके प्रोडक्ट में वन फोर डाइऑक्सिन है, सो गाइस वेकअप, आप अपने आप को जगा लें, खोलें, आँख खोलें, अपने आप को अवेयर करें, अपने टीम को अवेयर करें, अपने घर वालों को अवेयर करें, अपने दोस्तों को अवेयर करें, अपने रिलेटिव को इन्फॉर्म करें, अपने बच्चों को इन्फॉर्म करें। And organic consumer association USA ने पता लगाया है कि most of product means 40 percent product जो लेबल्ड हैं उसमें भी वही स्थिति है, कार्सिनोजेनिक प्रोडक्ट हैं। So guys wake up now. I am not warning you, I am not I mean saying that don't use the bathroom product. अब यही सवाल होता है कि 30 साल पहले हमारे बाथरूम में क्या हुआ करता था? बहुत हुआ करता था, एक सिंपल साबुन हुआ करता था, शायद शैम्पू गाँव में तो नहीं हुआ करता था। 30 साल पहले, 35 साल, साल पहले I was in the village and I have never seen shampoo at my home. हम ऐसे तैसे करके अपना बाल धोते थे। शायद आ, हमारी जो महिलाएँ थी वो बेचारी एक नेचुरल हिना का उपयोग करती थी बाल धोने के लिए। तो कहने का मतलब हम अपने लाइफ में कैंसर हमने इनवाइट किया है। Cancer is by choice, cancer is by choice here. आप चाहें तो इसको आप दूर कर सकते हैं। बाथरूम या बाथ या बॉडी केयर प्रोडक्ट्स में शैम्पू हो गया, साबुन हो गया, body firming and anti ageing lotions भी हो गए। So be careful, I don't say don't use it, but if you want to use it be careful, be sensitive, don't abuse it. Always keep habit of reading the ingredients. Take a note, 1,4-dioxane isn't listed in all the product label. You have to be careful. कुछ केमिकल्स ऐसे हैं which may also include PEG, polyethylene, polyethylene glycol, polyoxyethylene chemicals ending with ETH and oxanol are responsible और may responsible for causing the cancer. बहुत सारे जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो गुड मैन्युफैक्चरर्स हैं, they have removed non cancer causing chemicals from the body care products.
जो बेबी केयर प्रोडक्ट्स हैं उसमें से जो बेस्ट ऑफ बेस्ट मैन्युफैक्चरर हैं वो कैंसर कोजिंग केमिकल आजकल ऐड नहीं करते हैं, लेकिन एडल्ट के साबुन में, शॉप में, बॉडी केयर प्रोडक्ट्स में you have to be careful because you need to read which kind of products you are using which can create a cause for cancer in your body. Keep in the mind, आपको ध्यान देना है कि direct link between personal care products and cancer is not yet established. मैं ये बोलना चाहता हूँ कि this is not a freedom, this is your option, this is your choice, which kind of product should be used. And it is not just carcinogen you should worry about, though EDC like, uh, phthalates and, uh, parabens are in the most of the personal care products. तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि अपने बाथरूम, अपने ब्यूटी केयर प्रोडक्ट्स, अपने बॉडी केयर प्रोडक्ट्स के आप इंग्रेडिएंट्स पढ़ें और आप उसको सेंसिबली, रिस्पॉन्सिबली यूज़ करें एंड हो सके तो मत यूज़ करें। First thing, avoid it. If avoid is not possible then minimize it. If minimize is not possible then use it with care. Very quickly मैं बताना चाहता हूं कि जो आपके स्किन के कांटेक्ट में आता है वो स्किन में एब्जॉर्ब होकर के आपके सर्कुलेटरी सिस्टम में चला जाता है और सर्कुलेटरी सिस्टम जाने के बाद में this has potential to affect your hormone and immune system. Hormone और इम्यून सिस्टम लाइफ के दो एक वेरी वाइटल इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो आपके पूरे बॉडी के हार्मोन को डिसबैलेंस करेगा, आपके इम्यून को डिसबैलेंस करेगा and which has got potential to cause cancer. Endocrine disruptors क्या होता है? एंडोक्राइन डिसरप्टर्स वो होता है जो आपके रिप्रोडक्टिव फंक्शन को चेंज करता है, वेदर you are man और you are woman. Abnormal growth pattern होता है, न्यूरो डेवलपमेंट होता है। This is as per I mean as per the scientist and even an increased risk of breast cancer. So guys, EDC, endocrine disruptors, are very very sensitive chemicals. You have to be careful while using the product which has got endocrine disruptors. आप देखते हैं कि आजकल हम लोग एयर फ्रेशनर यूज़ कर रहे हैं, फ्रेगनेंसेस यूज़ कर रहे हैं। इस फ्रेगनेंसेस में इस को क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि जो टॉक्सिक केमिकल्स के ऑर्डर्स को दबाने के लिए, जो भी आपके ब्यूटी केयर प्रोडक्ट्स हैं, जो भी आपके रूम फ्रेशनर प्रोडक्ट्स हैं, उसमें जो टॉक्सिक केमिकल का जो स्मेल होता है, उस स्मेल को मैं दबाने के लिए या कम करने के लिए फ्रेगनेंस यूज होता है।
And most of them contain EDC, allergen and neurotoxin. तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जिस प्रोडक्ट में फ्रेगनेंस है that means उस प्रोडक्ट को ध्यान से यूज करें। ऐसा नहीं कि इसका अच्छा सुगंध आ रहा है तो आपके लिए, आपके लिए आपको सुगंध आ रहा है, बट that सुगंध, that smell, that kind of aroma can kill you. So guys you have to be careful. दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि शायद आपको यह पता नहीं होगा, बहुतों को पता नहीं होगा, लेकिन बहुत सारे लोग आजकल nail extension, nail polishing, nail के ब्यूटिफिकेशन के लिए आजकल सैलून में जाते हैं और and it is big business. उस सैलून में यूवी नेल लैंप का यूज होता है। जो भी आप नेल पर पॉलिश कराते हैं, नेल एक्सटेंशन कराते हैं, उसको ड्राई करने के लिए यूवी नेल लैंप्स का यूज होता है, जो लैंप यूवी रेज प्रोड्यूस करता है, जिससे आपका नेल पर जो पॉलिश है जल्दी सूख जाए, आपके, अ, ड्राइंग प्रोसेस को बढ़ा देती है, right. And that light can cause cancer and that is cause of concern. आपको ध्यान देने की बात है। मैं आपको यह नहीं बोलता हूं कि आप वहां पर नहीं जाएं, आप नेल एक्सटेंशन नहीं कराएं। यदि आप नेल एक्सटेंशन कराते हैं तो आप यह ध्यान रखें कि आपका सैलून सही हो, उसमें जो, अ, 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 ड्राइंग प्रोसेस हो वो करेक्ट हो। It appears that exposure to UV nails light is a risk factor for developing a skin cancer. कौन बोलता है? Deborah M. McFarlane, MD, professor in dermatology at MD Anderson. उनका कहना है कि जो भी आप यूवी, अ, नेल लैंप यूज करते हैं that can create a cause of cancer. McFarlane, McFarlane, uh, reports in the JAMA Dermatology article that two women developed skin cancer on their hands और दोनों लड़कियों ने, दोनों औरतों ने यूवी नेल लैंप का उपयोग करवाया था। तो guys I mean to say that देखो होता क्या है कि कुछ चीज़ें इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करती है। एक टर्म है उसको बोलते हैं इंडिविजुअल ससेप्टिबिलिटी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसको कम डोज में कैंसर हो जाता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसको हाई डोज में कैंसर नहीं होता है। That is a gene, that is individual susceptibility. मेरा कहने का मतलब यह है कि जिस लोगों को कैंसर हो गया है उसका मतलब ये नहीं आपको भी कैंसर होगा, और ये भी हो सकता है कि कुछ लोगों को कैंसर नहीं हुआ है तो आपको कैंसर नहीं होगा, इसका मतलब ये भी होता है। Don't interpret, uh, to your suitability. यदि किसी को कैंसर नहीं हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं आपको कैंसर नहीं होगा, यदि किसी, किसी को कैंसर हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं आपको कैंसर होगा। So read it, interpret it as a wide terms.
दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि यूवी लैम्प्स का यूज़ किया जाता है ड्राइंग प्रोसेस को एक्सपेडाइट करने के लिए। Another recent studies reports the amount of UV light exposure varies from salon to salon and damage to occur. जैसा हमने बताया कि यूवी लैम्प का उपयोग डिपेंड करता है कि किस सैलून में जा रहे हैं और वो यूवी लैम्प किस मैन्युफैक्चरर का है। So I mean to say that जब भी आपको नेल एक्सटेंशन करवाना है या इस टाइप की सर्विसेज लेनी है तो go to right appropriate salon and always read the UV lamp specification. As per McFarlane, वो बोलते हैं कि इसमें और रिसर्च करना है कि यूवी लैम्प और कैंसर का क्या रिलेशनशिप है, राइट। उनके हिसाब से if you can avoid as far as possible, uh, use of UV lamp, you use non-UV options for drying the nail process. It is the best way to avoid this kind of cancer causing substances. आपको क्या लगता है कि आप खर्चा करते हैं, you spend lot of money on you for getting cancer? मुझे पूरा भरोसा है कि none of you are interested to get a cancer when you are paying the money. Your beauty should not come at the expense of your health. आपका ब्यूटी आपके health के एक्सपेंस पे नहीं आना चाहिए। इसीलिए जब तक पूरी जानकारी नहीं हो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपना होमवर्क करें। एक E W G, cosmetic database है, उसको पढ़ें और इंग्रेडिएंट्स को ध्यान से पढ़ें before using those kind of things. एक गुड थंब रूल क्या है कि जो भी प्रोडक्ट का इंग्रेडिएंट आप पढ़ नहीं पाते हैं तो समझ लीजिए वो सस्पिशियस है, that is suspected. So be careful, always use services from the good reputed salon of your area, because यदि आप सस्ता और अच्छा कराने जाएंगे तो definitely it is I mean not I mean complimentary, it is a supplementary. तो दोस्त, you have to be careful while using the best product, while using your services. उम्मीद है कि आपको ये इंफॉर्मेशन यूजफुल होगी। And I would say that guys, follow the right process even if you are going to use the beauty product, beauty services, beauty salon. You have to be sensible, responsible and honest and careful. दोस्तों, please put your comments in the comment section, and मेरा रिक्वेस्ट है कि please share this links to your friends and relative so that they can also be aware about this risk. With this friends, Jai Hind, Jai Bharat, thank you very much.